हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है अपने इस पॉजिटिव परिवार में। कैसे हो आप सब? आज की video में हम discuss करेंगे कि marksheet के लिए कैसे अप्लाई करें, marksheet स्टडी सेंटर से मिलती है या रीजनल सेंटर से, marksheet और provisional certificate दिखने में कैसे होती है, marksheet कितने दिन में रिसीव होती है, ये सब जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देखिए। marksheet और provisional certificate के लिए आप जो भी कोर्स कर रहे हैं वो क्लियर होना चाहिए। मतलब आपके कोर्स में जितने भी थ्योरी, प्रोजेक्ट, प्रैक्टिकल, assignment के सब्जेक्ट है वो कंप्लीट होना चाहिए। फ्रेंड्स, आपको marksheet और provisional certificate के लिए कहीं भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई फ़ी पे करने की ज़रूरत है। जैसे आपका पूरा रिज़ल्ट कंप्लीटेड आ जाता है, उसके 15 से 20 दिन में आपकी marksheet बाय पोस्ट आपके Home address पे आ जाती है। फ्रेंड, marksheet और provisional certificate आपके Home address पे आता है। आपको ये चेक करना है कि आपने जो एड्रेस एडमिशन लेते वक्त डाला था क्या वही आपका एड्रेस है या चेंज हुआ है। एड्रेस चेक करने के लिए आपको गूगल में सिंपली टाइप करना है IGNOU admission स्टेटस। अगर आप कोई और जगह शिफ्ट हुए हैं तो आपको अपना एड्रेस अपडेट करना पड़ेगा। एड्रेस कैसे अपडेट करते हैं जानने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके डिटेल वीडियो देख सकते हो। फ्रेंड, अभी देखते हैं marksheet और provisional certificate दिखने में कैसा होता है। फ्रेंड्स, ऐसी होती है आपकी final marksheet. इस बॉक्स में आपका कोर्स का नाम और एड्रेस मेंशन होता है। यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर लिखा हुआ रहता है। उसके बाद आपका रिज़ल्ट कब डिक्लेयर हुआ वो डेट यहाँ पे मेंशन होती है। उसके बाद नीचे आपकी एग्ज़ाम कब हुई, मंथ ऑफ ईयर, एडमिशन, ये सब मेंशन होता है। उसके बाद कोर्स कोड, कोर्स टाइटल, कितने क्रेडिट होते हैं, assignment में कितने मार्क्स मिले, थ्योरी के मार्क, प्रैक्टिकल के मार्क, टोटल मार्क, कौन सा कोर्स कब आपने कंप्लीट किया, ये सब यहाँ पे मेंशन होता है। उसके नीचे आपके परसेंटेज और डिवीज़न मेंशन होता है। फर्स्ट डिवीज़न के लिए आपको 60% होना ज़रूरी है। IGNOU के percentage कैसे कैलकुलेट करते हैं जानने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके डिटेल वीडियो देख सकते हो। marksheet के साथ आपको provisional certificate भी इशू किया जाता है। provisional certificate होता क्या है? provisional certificate एक तरह से डिग्री होती है। ये सर्टिफिकेट नेक्स्ट कॉन्वोकेशन तक वैलिड रहता है।
इस provisional certificate का इस्तेमाल आप कहीं आप और एडमिशन लेने के लिए कर सकते हो। जहाँ पे आपको ओरिजिनल डिग्री देना होता है वहाँ पे आप provisional certificate use कर सकते हो। कॉन्वोकेशन के बाद आपको फाइनल डिग्री मिल जाती है। अगर आपको अर्जेंटली marksheet चाहिए तो आपको किससे कांटेक्ट करना चाहिए, क्या ईमेल करना चाहिए जिससे आपको marksheet जल्दी प्राप्त हो सके, जानने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके डिटेल वीडियो देख सकते हो। सो फ्रेंड, इतना ही था आज के वीडियो में। वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करिए। ऐसे ही IGNOU से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। And thanks for watching.